Hello friends, my name is Vijay. यह हमारा ट्वेंटी फोर्थ ट्यूटोरियल है एक्सेल का, जिसमें मैं आपको बताऊंगा CountBlank फॉर्मूले के बारे में और डेट के बारे में। देखिए, CountBlank क्या करता है हमारा, जो हमारे बैंक ब्लैंक सेल होते हैं, जो कहाँ जैसी हमारी ये हमारी पूरी रेंज है या कॉलम कह लीजिए, उसमें जो भी बैंक ब्लैंक आपके सेल होंगे उनको काउंट करता है। तो सबसे पहले आप लगाना है इज इक्वल टू, फिर लिखना है CountBlank ब्लैंक और फिर पैरेंथेसिस के अंदर आपको देनी है रेंज। तो अपनी रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं, ए से लेकर एफ तक सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से, ये आपको करेगा पूरी रेंज दे देगा ब्लैंक उसकी। और एंटर मारेंगे तो आप देखिए आपको आउटपुट मिलेगा टू, क्योंकि इसमें टू हमारी ब्लैंक सेल थे, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। अब देखिए अगर मैं ए को डिलीट कर देता हूँ तो देखिए नंबर ऑफ CountBlank भी हमारे थ्री हो गए। इसी तरह से आप इसे और, और सेल में भी यूज़ कर सकते हैं। आपको इसे कॉपी करना है और दूसरे सेल में जाके पेस्ट कर देना है। तो देखिए यहाँ पर तीन ब्लैंक सेल हैं, एक यहाँ पर, दूसरा यहाँ और तीसरा यहाँ। अगर मैं एक और यहाँ से डिलीट कर देता हूँ तो यहाँ इंक्रीज हो जाएगा हमारा CountBlank। अब देखिए ये हमारी दूसरी टेबल है जिसमें डेट, डे, मंथ और ईयर दे रखा है। अब हम क्या करेंगे, इसे दूसरे फॉर्मेट में प्रिंट करवाएंगे। तो इसके लिए लिखेंगे इज इक्वल टू, फिर लिखेंगे डेट और फिर पेरेंथेसिस के अंदर सबसे पहले ईयर देनी है, ईयर देते हैं, फिर मंथ कॉमा लगा के कॉमा लगाएंगे, फिर मंथ देंगे, फिर से कॉमा लगाएंगे और फिर डे देंगे इस तरीके से, और इसे क्लोज कर देंगे, पेरेंथेसिस को एंटर मारेंगे तो देखिए इस तरीके से आपका ट्वेल्व फाइव टू थाउजेंड सेवनटीन हमारी डेट आ गई। अब इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ लिखा है फॉर्मेट सेल, इस तरीके से इस पर क्लिक कीजिए। देखिए इस तरह से आपका एक फॉर्मेट सेल खुल जाएगा डेट का। तो आप अलग-अलग तरीके से, जैसे फोर्टीन मार्च टू थाउजेंड अलेवन या fourteen three two thousand eleven, fourteen three one, अलग-अलग देखिए फॉर्मेट में आप इसे प्रिंट करवा सकते हैं। तो इसे ओके करते हैं। देखिए तो देखिए फोर्टीन मई टू थाउजेंड सेवनटीन हमारा इस तरीके से आउटपुट आ गया। Thank you for watching this video. Please subscribe my channel. Vijay out.